हेलो एवरीवन, मैं विनया आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत करती हूँ। तो आज हम बहुत ही आसान सा chiwda बनाने जा रहे हैं, तो वीडियो को शुरू से एंड तक देखते रहिएगा। चलिए फिर रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। वीडियो को शुरुआत करने से पहले अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही में घंटी को भी दबाइए ताकि मेरी सारी अपडेट्स आप तक पहुंचे। तो chiwda बनाने के लिए यहाँ पे हमने कढ़ाई को गैस पे रखा है और इसमें हमने चार से पाँच चम्मच तेल डाल दिया है। अब जैसे ही तेल गर्म हो जाता है तो हम इसमें डालेंगे एक चम्मच राई। राई अच्छे से फूट जाए तो हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। अब जीरा डालने के बाद हम इसमें दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी और इन सारी चीज़ों को हम एक बार चला लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे 250 ग्राम पोहा। ये हमने यहाँ पे पतले वाले पोहे इस्तेमाल किए हैं, इसे कागदी पोहा भी बोला जाता है। अब पोहा डालने के बाद इन सारी चीज़ों को हम एक बार चला लेंगे। आप देख सकते हैं सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिला लिया है। गैस को एकदम लो फ्लेम पे रख के हमें क्रिस्पी होने तक पोहा जो है भून लेने हैं। बस 10 से 15 मिनट लगेंगे इन्हें भूनने के लिए, ज़्यादा समय नहीं लगता है क्योंकि ये बहुत ही पतले हैं तो जल्दी से भून जाते हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक। नमक डालने के बाद इसे हम मिला लेंगे। जब तक पोहा भून नहीं जाते तो बीच-बीच में हमें कंटिन्यूसली इन्हें चलाते जाना है ताकि ये नीचे से जले ना। तो पोहा हमने भून लिए हैं। अब हम एक बार चेक कर लेते हैं कि ये क्रिस्पी हुए हैं या नहीं। तो पोहा हमारे बिल्कुल क्रिस्पी हो चुके हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे तीन कटोरी मुरमुरा। मुरमुरा हम सबसे लास्ट में डालेंगे क्योंकि इन्हें भूनने के लिए ज़्यादा समय नहीं लगता है और पोहा की गर्माहट की वजह से ये और भी जल्दी भून जाते हैं। तो बस मुरमुरा डालने के बाद हम चार से पाँच मिनट के लिए इसे भून लेंगे। मुरमुरा हमने भून लिया है और ये बिल्कुल क्रिस्पी हो चुके हैं। आप चाहे तो हाथ से दबा के चेक कर सकते हैं। तो चिवड़े में अब हम कुछ और चीज़ें भी ऐड करेंगे तो उसकी प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो उसके लिए हमने यहाँ पे एक बाउल लिया है और बाउल में हमने फ्राई किए हुए कड़ी पत्ता के पत्ते चूर के लिए है ताकि कोई इसे निकाले ना। आप चाहे तो वैसे भी डाल सकते हैं, जब हमने शुरू में ही तड़का बनाया था तो उसमें ही आप डाल दीजिएगा। तो करीब यहाँ पे हमने सौ कड़ी पत्ता के पत्ते लिए हैं, आप अपने हिसाब से जितने चाहे उतने ले सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा कटोरी फ्राई की हुई मूंगफली, ये भी आप शुरू में ही तड़के में डाल सकते हैं। और ये हमने यहाँ पे एक चौथाई कटोरी भुनी हुई चना की दाल जो है फ्राई करके लिए है, तो वो भी हम इस कटोरी में डाल देंगे। और ये सब डालने के बाद अब हम इसमें डाल रहे डाल रहे हैं तीन कटोरी फ्राई किया हुआ मक्की का पोहा। तो मक्की का पोहा छोड़ के बाकी सारी चीज़ जो है आप शुरू में ही तड़के में डाल सकते हैं। तो अब हम इसमें डाल रहे हैं स्वाद अनुसार नमक। तो मैंने यहाँ पे आधा चम्मच नमक डाल दिया है। एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर हमने इसमें डाली है। आप चाहे तो इसमें chiwda मसाला भी डाल सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। तो सारी चीज़ों को हमने मिला लिया है। अब जो पोहा और मुरमुरा हमने भून के लिया था उसमें हम इसे ऐड कर देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच citric acid, ताकि चिवड़े में थोड़ी सी खटास आ जाए। अगर आप चिवड़े में थोड़ी सी मिठास भी चाहते हैं तो दो चम्मच पाउडर शुगर यानी कि पीसी हुई शक्कर आप इसमें डाल दीजिएगा। और शक्कर डालने के बाद आप सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लीजिएगा। तो गैस हमने बंद कर दिया है और chiwda जो है हमारा बिल्कुल परफेक्टली क्रिस्पी बन चुका है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है और हेल्दी भी है, क्योंकि हमने इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल भी इस्तेमाल नहीं किया है और मसाला भी इस्तेमाल नहीं किया है। तो चिवड़े को हमने सर्व कर लिया है। तो आप ये हेल्दी और टेस्टी चिवड़े की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कैसी लगती है आपको ये रेसिपी ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। और अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में एक घंटी को भी दबाइए ताकि मेरी सारी अपडेट्स आप तक पहुँचे। तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए खाते रहिए, खिलाते रहिए और देखते रहिए Vinaya Kakade's COOKING.